Hello friends, welcome to Careerwill app और मैं हरीश पांडे आप आज आप लोगों के लिए लाया हूं इंडियन geography का एक सेक्शन जो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है हर एग्जाम्स के लिए, और वो सेक्शन है जैसे इंडियन geography में इंडियन रिवर्स का। देखिए, रिवर्स एक ऐसा चैप्टर होता है जो हर सबके एग्जाम में, आप चाहे कोई सा भी एग्जाम दें, यूपीएससी का दें, चाहे आप एसएससी का दें, वहां पर रिवर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको बहुत सारे मिलेंगे, क्योंकि रिवर्स पे जो क्वेश्चंस होते हैं वो केवल रिवर से नहीं होते। रिवर के साथ साथ आप जो रिवर्स के द्वारा लैंडफॉर्म्स बनते हैं, लैंडफॉर्म्स के बारे में भी पढ़ते हैं। लैंडफॉर्म्स का मतलब होता है स्थलाकृतियां, जैसे नदियां क्या-क्या स्थलाकृतियां बनाती हैं, ऐसे भी हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। साथ-साथ रिवर से हम डैम्स के बारे में भी पढ़ते हैं, कौन सी नदी पर कौन सा डैम है जिसे हम बांध बोलते हैं। दूसरा, बहुत सारे रिवर से ही हमें, रिवर से ही हमें पता चलता है कि कौन सा वाटरफॉल, कौन सा वाटरफॉल किस नदी पर है। तो ऐसे ही डेल्टा, बहुत सारी चीजें हम देखेंगे जो रिवर्स टॉपिक के अंदर हम पढ़ेंगे। तो रिवर्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से सुनिए। और तो हम स्टार्ट करते हैं, चलिए रिवर से। तो रिवर में सबसे पहले मैं लेता हूं, बताता हूं आपको रिवर्स होती क्या है। रिवर्स का सबसे छोटा रूप जो होता है उसे हम कहते हैं रिल। बहुत सारी रिल्स मिलकर रिवुलेट का निर्माण करती हैं। बहुत सारे रिवुलेट्स मिलकर के एक ट्रिब्यूटरी का निर्माण करते हैं, ट्रिब्यूटरीज। और बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज मिलकर एक क्या बनाती है, मेन रिवर। जो साइंस स्ट्रीम के बच्चे हैं वो आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे रिल एक सेल है, बहुत सारी सेल मिलकर हम क्या पढ़ते हैं, हम टिश्यू पढ़ते हैं। टिश्यू का मतलब ऊतक। बहुत सारे ऊतक मिलकर एक ऊतक सिस्टम बनाते हैं, टिश्यू सिस्टम बनाते हैं, और वो एक ऑर्गन का निर्माण करते हैं, एक अंग बनाते हैं। जिस तरह हर एक अंग अपने आप में एक पर्टिकुलर काम करने वाला एक ऑर्गन है, उसी तरह जो भी ट्रिब्यूटरी है, जैसे गंगा की ट्रिब्यूटरी है यमुना। अब यमुना अपने आप में एक बहुत बड़ी रिवर है, एक बहुत बड़ी माइथोलॉजिकल रिवर है। ऋग्वेद में, वेदों में यमुना का उल्लेख अधिक और गंगा का उल्लेख कम किया गया है, ये हम हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं। और उसके बाद में ऐसे बहुत सारे ऑर्गन मिलकर जिस तरह एक ह्यूमन बॉडी बनाती है, तो उसी तरह आप समझ सकते हैं कि नदी का सबसे छोटा भाग जो है वो है रिले।
थोड़े से रिले मिलकर, रिले मतलब एक पानी की बूंद पड़ी और थोड़ा सा आगे की तरफ चला गया तो ये एक रिले बन गई। ऐसी बहुत सारी रिले मिलकर के एक स्ट्रीम का निर्माण कर देती हैं। एक स्ट्रीम का मतलब एक धारा हो गई, है ना। ऐसी बहुत सारी धाराएँ जब मिलती हैं तो वो एक नदी का निर्माण करती हैं और बहुत सारी नदियाँ मिल करके एक मेन रिवर का निर्माण करती हैं। तो इस तरीके से ये आपको समझ में आया कि रिवर क्या है। नॉर्मली रिवर क्या है, नदियाँ क्या हैं। शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो इस समय इस एज में पहुँच जाए और उसको रिवर का पता ना हो। क्यों? तो रिवर तो सबको पता ही है, बस हम रिवर की जो वर्ड्स हैं, एटाइमोलॉजी है, उसको हम पढ़ रहे हैं। अच्छा, रिवर्स में एक क्वेश्चन आता है, स्टडी ऑफ रिवर्स को क्या बोलते हैं? तो स्टडी ऑफ रिवर जो है उसे हम बोलते हैं पोटोमोलॉजी। तो पी इसमें साइलेंट रहेगा, बोलेंगे टोमोलॉजी, है ना, बोलेंगे टोमोलॉजी। पी साइलेंट रहेगा तो पोटोमोलॉजी नहीं पढ़ना है, इसको पढ़ना है टोमोलॉजी, स्टडी ऑफ रिवर। ये आपके रीजनिंग में भी काम आते हैं। रीजनिंग में देखो कैसे, जैसे यहाँ पर रिवर लिख देंगे, रिवर, यहाँ पे टोमोलॉजी लिख देंगे, क्योंकि रीजनिंग में जो एनालॉजी है उस पे भी आते हैं। यहाँ पे लेक्स लिख देंगे, लेक्स, और यहाँ पे कहेंगे आगे क्या आएगा। तो आपको समझना पड़ेगा, जिस तरह रिवर्स की स्टडी को टोमोलॉजी कहते हैं, उसी तरह लेक्स की स्टडी को लिम्नोलॉजी पढ़ते हैं। ठीक है, तो रिवर का थोड़ा समझ में आ गया आपको, जैसे हम आगे पढ़ेंगे तो और भी बहुत सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। अच्छा, रिवर का आपने अगर सुना हो हिस्ट्री में तो हम कहते हैं दजला फरात की सभ्यता, है ना, मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया दजला फरात नदियों के किनारे है तो दजला फरात की सभ्यता हो गई। जैसे इंडिया में इंडस वैली सिविलाइजेशन हर कोई जानता है, सिंधु घाटी की सभ्यता। ऐसे ही इजिप्ट में नील, अफ्रीका में नील नदी की सभ्यता। तो हमने देखा कि ये नदियाँ केवल आज इंपॉर्टेंट नहीं हैं, अगर हम हिस्ट्री में देखें तो पूरा इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वो हर एक नदी के लिए यूज होता है। हड़प्पा स्थल कहाँ पर है, मोहनजोदाड़ो स्थल कहाँ पर है। तो हम आपको कुछ ऐसा पढ़ाएँगे ताकि आप उसके GEOGRAPHY के क्वेश्चंस तो अटेम्प्ट करेंगे ही करेंगे, पर हिस्टोरिकल जो उनका फैक्ट होते हैं, हिस्टोरिकल फैक्ट भी मैं साथ-साथ बताता रहूँगा। तो इससे क्या होगा कि उस चैप्टर के साथ एक बॉन्ड बन जाता है, क्योंकि कोई भी चैप्टर, कोई भी टॉपिक जो है वो केवल एक, एक डायमेंशन में काम नहीं करता, उसकी डायमेंशंस जो हैं वो काफी मतलब वाइड होती हैं। तो उन सबको कवर करने के लिए हमें चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है। ठीक है, तो हम रिवर्स से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रिवर्स जो होती हैं इनको हम तीन कैटेगरी में बांटते हैं, बेस्ड ऑन कैचमेंट एरिया।
कैचमेंट एरिया का मतलब होता है बेस्ड ऑन उनका थाला। थाला का मतलब क्या है? जैसे हम कहते हैं किस नदी का थाला सबसे बड़ा है, जहां जहां से पानी एक नदी में आ रहा है वो उसका क्या हो गया? बेसिन। बेसिन तो सब समझते होंगे, नदी का बेसिन होता है, जैसे वॉश बेसिन होता है। वॉश बेसिन में आप कहीं पर भी पानी डालें तो वो सब क्या करेगा, बह करके एक छेद में से आगे बह जाएगा। तो वही समझ लो, एक नदी में जहां जहां से जहां जहां से पानी एक नदी में आ रहा है वो उस नदी का कैचमेंट एरिया है। तो कैचमेंट एरिया के अनुसार हम नदियों को बांटते हैं, क्योंकि इंडिया में ना अगर हम रिवर्स पढ़ें तो हजारों रिवर पढ़ेंगे। एक बार यूपीएससी के एग्जाम में आया more than thousand rivers drains in Arabian Sea. अब बच्चों ने सोचा कि अरेबियन सी में तो हम कुछ ही रिवर पढ़ते हैं, माही, नर्मदा, ताप्ती, है ना, यही कुछ रिवर्स पढ़ते हैं कि नर्मदा, ताप्ती, माही और साबरमती और ये सब, कि भाई हजार तो नहीं होंगी, तो एक काम करो ये ऑप्शन क्या है, गलत है। पर हम वहां पे देखते हैं कि रियली में वहां पर बहुत सारी छोटी छोटी नदियां जो हैं, क्योंकि तीन किलोमीटर से ऊपर एक प्राकृतिक स्रोत से पानी अगर तीन किलोमीटर तक बहता है तो उसको हम रिवर का दर्जा दे सकते हैं, तीन किलोमीटर, ठीक है। तो ये इसकी सबसे लिमिट वो है। अब ऐसे अगर हम देखें तो इंडिया में तो हजारों रिवर्स हो जाएंगी। अब हजारों रिवर तो पढ़ना भाई ना हमारे बस का पढ़ाना है, ना आपको इतना सारे रिवर समझना है। तो हमने क्या किया या करते क्या हैं, मेनली 400-500 रिवर्स होती हैं जो थोड़ी सी बड़ी होती हैं। तो हमने रिवर्स को क्या किया, तीन उसमें बांट दिया। एक होता है जैसे स्मॉल रिवर्स, तो स्मॉल रिवर्स वो छोटी नदियां वो हैं जिनका कैचमेंट एरिया, नदी को उनके कैचमेंट एरिया के अनुसार देखते हैं, है ना। तो छोटी नदी वो है जिनका कैचमेंट एरिया 2000 स्क्वायर वर्ग किलोमीटर से क्या हो, कम हो। अगर 2000 स्क्वायर वर्ग किलोमीटर से कम है तो वो छोटी नदियां हो गई। अगर 2000 से लेकर 2000 से लेकर 20000 वर्ग किलोमीटर तक फैलें तो वो हो गई मीडियम रिवर। और हम जो बड़ी नदियों को पढ़ते हैं उनका जो कैचमेंट एरिया होता है वो 20,000 स्क्वायर वर्ग किलोमीटर से भी क्या होता है, अधिक। इसका मतलब है अगर हम बड़ी नदी पे फोकस करें जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, तो यहां पर आप देखेंगे ये वो बड़ी नदियां हैं। तो अगर मैं केवल बड़ी नदी पढ़ाऊं तो हम आठ नौ पे सिमट के रह जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, आपको रिवर्स जो इंपॉर्टेंट हैं वो सब बताएंगे। और करंट अफेयर में देखो, रिवर्स में ना सबसे मेन चीज होता है करंट अफेयर्स में, जैसे करंट अफेयर में कोई नदी डिस्प्यूटेड हो जाए करंट अफेयर में कोई ऐसा टॉपिक बने, किसी नदी पर एक नया बांध बने और उस बांध की वजह से किसी दो स्टेट के बीच में या इंटरनेशनल बाउंड्री में क्या हो, डिस्प्यूट हो, तो समझ जाइए करंट अफेयर में जो इंपॉर्टेंट होता है जनरली वही एग्जाम में पूछा जाता है। इस बात को बच्चों आप हमेशा ध्यान रखना, जीएस को हमेशा करंट अफेयर से जोड़ना। अगर आप अपने करंट अफेयर्स के साथ up to up to date रहेंगे तो आप देखेंगे कि आपको जीएस में बहुत ज्यादा समस्या नहीं आती। जो उसमें इन्वेंशंस भी आती हैं, जो जिसकी इन्वेंशन 100 साल पहले, 500 साल पहले ऐसी होती हैं, वही जनरली मैं देखता हूं कि एग्जाम में आती है। और मुझे बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है इस क्षेत्र में, मैं पिछले 23 साल से, 23 ईयर से इस एजुकेशन लाइन पे हूं और पढ़ा रहा हूं, तो मैं जानता हूं कि प्रश्न कहां से पूछे जाते हैं। तो आप अगर हमारा साथ देंगे और हमें हमारे साथ पढ़ेंगे तो बिल्कुल आपकी जो सक्सेस की जर्नी है उसको हम बहुत आसान बनाएंगे और पूरी कोशिश करेगा हमारा करियर विल परिवार कि आपको हम बहुत अच्छी शिक्षा दें। तो यहां से आप समझ गए स्मॉल रिवर, मीडियम रिवर और लार्ज रिवर। 2000 से 20,000 से ज्यादा जो होंगी वो सब लार्ज रिवर्स कहलाएंगी। तो ये होता है on the basis of catchment area. अच्छा, यहां पे ये भी ध्यान रखना, रिवर्स में एक लॉन्गेस्ट होता है और एक लार्जेस्ट होता है। लॉन्गेस्ट वो होता है जिसकी लंबाई ज्यादा हो गई, वो लॉन्गेस्ट हो गई, और जिसमें पानी ज्यादा हो गया, जिस नदी में पानी ज्यादा हो गया वो लार्जेस्ट हो गई। तो इस बात का भी ध्यान रखना, जैसे longest river of the world Nile है, पर largest river of the world Amazon है, है ना। तो इसका भी आप थोड़ा ध्यान रखना, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है, ऐसे छोटे-छोटे से प्रश्न वो देते हैं कि हम गलती में जानते हैं, बहुत सारे प्रश्न हम ऐसे गलत करके आते हैं घर पे जो हमें आते होते हैं। तो ठीक है, अब देखो, तो रिवर्स में मैं आपको थोड़ा सा एक पूरा एक मैप से बता दूं किस तरीके से हम रिवर सिस्टम्स को पढ़ेंगे। ये मैप नॉट टू स्केल है, है ना, क्योंकि ये केवल एक प्रेजेंटेशन है हमारे इंडिया का। तो यहां पर हम देखते हैं, सबसे पहले देखो, ये जो हम इंडिया का मैप बनाते हैं, सबसे पहले आपको एक लाइन याद रखनी है। यहां से एक रेखा ऐसे आती है यूं, यहां से ऐसे, और यहां से यूं, और यहां से ऐसे। ठीक है, अगर मैं इसको इंडिया के बाहर से बनाने लग जाऊं तो मैं इसको ऐसे कर दूंगा। अब आप सोचेंगे कि ये सर ने क्या बना दिया। ये जो है, ये, ये एक वाटर डिवाइड है। क्या है? जल विभाजक। क्या है ये? जल विभाजक। जल विभाजक का मतलब है वाटर डिवाइड। देखो, इनको वाटर डिवाइड इसलिए बोला जाता है वाटर डिवाइड, क्योंकि यहां पर जो मरियम ला है, यहां पर क्या है? मरियम ला। तो दैट इज मरियम ला।
मरियमला एक रेज्ड उठा हुआ भाग है। पहले जो था, पहले यहां पर मतलब ये जो इंडो ब्रह्म, जो आप इधर से ब्रह्मपुत्र नदी देखते हैं और इधर से इंडस नदी देखते हैं, ये पहले कहते हैं कि ये एक ही नदी हुआ करती थी जिसको इंडो ब्रह्मा रिवर कहा जाता था। फिर क्या हुआ कि जो टेक्टोनिक एक्टिविटीज हुई, इंडियन प्लेट जो यूरेशियन प्लेट में टकराई, जिससे हिमालय का निर्माण हुआ, उसी पीरियड में यहां पर एक उठा हुआ भाग, एक भाग ऊपर उठ गया अपलिफ्टमेंट की वजह से, ड्यू टू एंडोजेनेटिक फोर्सेस, अंदर से एक फोर्स आई, उससे ऊपर उठ गया और ये एक वाटर डिवाइड बन गया। अब यहां से इधर की तरफ जो जाती है वो है ब्रह्मपुत्रा रिवर। अभी हम सब रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे, दैट इज ब्रह्मपुत्रा रिवर। और यहां से जो इधर से इधर की तरफ आ गई है ना, यहां से जो इधर से इधर की तरफ आ गई वो बन गई हमारी कौन सी नदी? सिंधु नदी। सिंधु नदी का मतलब इंडस रिवर। तो यहां देखो ये मरियमला है, और यहां से जब हम थोड़ा सा आगे जाते हैं यहां पर, यहां पे पड़ता है अंबाला। अंबाला क्षेत्र जो है ये एक वाटर डिवाइड है, किसके बीच में? Ganga river system and Sutlej नदी। देखो ये सतलुज नदी इधर की तरफ आ जाती अगर ये अंबाला उठा हुआ भाग ना होता तो। यहां से क्या होता है, ये नदियां जो इधर की नदियां हैं वो इधर को शिफ्ट हो जाती हैं, इधर की नदियां इधर चली जाती हैं। क्वेश्चन आता भी है कई बार कि गंगा नदी, गंगा नदी और सतलुज या सिंधु नदी के बीच में कौन सा वाटर डिवाइड है, है ना। आप मेरी क्लास लेने के बाद आप किसी भी लेवल का जब प्रश्न करेंगे तो आपको वो सारे प्रश्न बहुत ही आसान नजर आएंगे, क्योंकि मैं जो कोशिश करूंगा, ऐसी कोशिश करूंगा कि हम सारे के सारी चीजों को समेटते हुए आगे चलें। तो यहां से अंबाला, यहां से जो है ये हमारी माउंटेन्स हो गए, अरावली पर्वत आप जानते हैं, तो अरावली पर्वत यहां पे हो गए। यहां पे जो हमारे विंध्यन माउंटेन्स आ जाते हैं, यहां पे हमारे सतपुड़ा माउंटेन्स आ जाते हैं। और इस तरीके से यहां से जो नदियां, जैसे आप पढ़ते हैं नर्मदा नदी और ताप्ती नदी जो है वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, अब वो पैदा तो यहां होती है पर वो जाती इधर की तरफ है। क्यों? क्योंकि रिवर ऑलवेज फ्लो स्लोप्स, नदियां हमेशा स्लोप्स का फॉलो करती हैं। एक बल जो होता है जिसे हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल, तो नदियां गुरुत्वाकर्षण बल के अनुसार आगे चलती हैं। तो ये हमारा हो गया, तो this is a water divide. और नीचे की तरफ आप जानते ही हैं ये वेस्टर्न घाट होता है, पश्चिमी घाट, और वेस्टर्न घाट जो है, वेस्टर्न घाट एक बाउंड्री बनाता है ईस्ट फ्लोइंग रिवर और वेस्ट फ्लोइंग रिवर के पास में। अच्छा, अब ये इंडिया में यहां पर सबको पता है कि यहां पर बंगाल की खाड़ी है, ये बंगाल की खाड़ी है, बे ऑफ बंगाल, और ये जो है ये अरेबियन गल्फ है।
अरेबियन गल्फ। बे और गल्फ में क्या होता है ये हम अपने अगली क्लासेस में बताएंगे। अभी हम ये बे है, बे ऑफ बंगाल, इसे हम बोलते हैं बे ऑफ बंगाल। खाड़ियां तीन तरह की होती हैं, एक बे होता है, एक बाइट होता है और एक गल्फ होता है। ये हम जब अपना टोपोग्राफिकल भारत में उच्चावच पढ़ाएंगे, रिलीफ फीचर्स पढ़ाएंगे, तो वहां पर कोस्टल में आपको ये भी समझाएंगे। अच्छा, अब बंगाल की खाड़ी में भारत में 77% जो इंडिया में रन ऑफ है, 77% जो पानी इंडिया का है जो बारिश में आता है, वो 77% कहां ड्रेन्ड होता है? इन बे ऑफ बंगाल। और 23% जो पानी है, 23% पानी वो किसमें जाता है? अरेबियन गल्फ में। क्योंकि गंगा, ये सारी नदियां जो आप सुनते हैं, ये सब नदियां इधर ही तो जा रही है ना, इसलिए 77% वाटर ड्रेन्स इन। अब जब एक बार यूपीएससी में क्वेश्चन आया तो उन्होंने एक असर्शन और रीजन में सवाल क्या दिया, उन्होंने कहा कि अरेबियन सी में, अरेबियन जो सागर है, यहां पर सैलिनिटी अधिक है इन कंपैरिजन टू बंगाल की खाड़ी। अच्छा, दूसरा इसका कारण दे दिया, क्योंकि भारत में मुख्यतः नदियां जो हैं वो किसमें गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में। तो ये बिल्कुल सही था। देखो इंडिया, देखो जहां पर भी रिवर कभी समुद्र में जब जाती हैं, तो जब वो समुद्र में जाती हैं तो नदी का पानी जो होता है वो मीठा पानी होता है, और जब मीठा पानी समुद्र में जाएगा तो उस क्षेत्र में आप सेलिनिटी को वो क्या कर देगा? कम। जैसे नर्मदा नदी और ताप्ती नदी जब यहां पे जाती हैं तो वो इस एरिया में भी सेलिनिटी को क्या कर देती हैं? कम। इसलिए बहुत बार आप देखते होंगे कि जहाज जब पा, जब पानी के जहाज इस क्षेत्र में आते हैं तो जैसे वो इस क्षेत्र में आते हैं तो डूब जाते हैं। आप कहेंगे सर डूब कैसे जाते हैं? देखो पानी का जहाज तैरता है तो नीचे से एक अपथ्रस्ट आता है, अपथ्रस्ट की वजह से वो ऊपर की तरफ होता है, क्योंकि कोई भी चीज पानी में कब डूबती है? जब उसकी डेंसिटी वाटर की डेंसिटी से क्या हो जाए? ज्यादा। अब सोचो पानी की डेंसिटी कम हो गई, उस, उसकी डेंसिटी अधिक है तो डूब जाएगा। तो इसलिए बहुत सारे केसेस आप जब सुनेंगे तो आप समझ जाना कि वह जहाज जो है रास्ते से गलत दिशा में पहुंच गया, या बाढ़ वाड़ की वजह से नर्मदा, नर्मदा और ताप्ती नदी में पानी ज्यादा आया, तो पानी ज्यादा होने की वजह से वहां पर हम देखते हैं कि सैलिनिटी कम हो जाती है। तो ये इसके रीजन थे कुछ। तो ये आपको समझ में आ गया कि ये हमारा क्या है, वाटर डिवाइड का काम। यूपीएससी के एग्जाम में एक बार यही क्वेश्चन बस ऐसे दे दिया और बोला ये क्या है। अब जिसे पता था उसके लिए तो बहुत आसान, जीएस बहुत आसान होती है। जैसे जैसे आप उसको पढ़ते जाएंगे आपका जो करेज है ना जीएस को सॉल्व करने का वो इतना बढ़ जाएगा कि आपको रात मतलब मैथ से ज्यादा इंटरेस्टिंग है ये।
क्योंकि इसमें जिज्ञासाएं जो आदमी, क्योंकि person are born curious, we are born curious, हम ये क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, ये जानने के लिए हमेशा उत्सुक रहते हैं। तभी तो आप यूट्यूब पर भी देखते हैं वही वीडियो बहुत अधिक चलती हैं जिसमें वो चीज, कुछ चीजें बताते हैं, क्योंकि क्या आप जानते हैं, क्या ऐसा है, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं। तो जब समझ में आनी चीजें शुरू हो जाती हैं तो उसकी क्यूरियोसिटी लेवल बहुत ही बढ़ जाता है और वो चीजों को पढ़ना स्टार्ट कर देता है। तो हमने ये पढ़ लिया। तो यहां पर मेनली बंगाल की खाड़ी और अरेबियन सी। अब जो नदियां इधर की तरफ गिरेंगी वो किधर जाएंगी? बंगाल की खाड़ी में। जो नदियां इधर की तरफ आएंगी वो कहां जाएंगी? वेस्टर्न, मतलब ये हमारे अरेबियन गल्फ में। तो यहां इस चित्र का काम हो गया। अब हम रिवर सिस्टम अगर देखें, जैसे चलो मैं यहीं पर अगर ब्रह्मपुत्र रिवर को मैं यहां पर समझाऊं आपको, क्योंकि हम एक एक रिवर करके लेंगे ताकि बच्चों को बहुत अच्छा समझ में आए। अब देखो, हम जैसे ब्रह्मपुत्र रिवर यहां से लेते हैं तो ब्रह्मपुत्र रिवर में सबसे पहले आता है कि इसका सोर्स कहां पर है, है ना। ब्रह्मा का पुत्र है, जैसे सब नदियां मेल होती हैं, फीमेल होती हैं, सॉरी, सब नदियां फीमेल होती हैं। एक एग्जाम में आया कौन सी नदी मेल है, बहुत बट ऑब्वियस क्वेश्चन है। तो जब नाम आपको दिख रहा है तो उन्होंने ना ऑप्शन में ब्रह्मपुत्र नहीं दिया, उन्होंने दिया यारलुंग सांगपो, है ना। अब जिसे पता होगा कि ब्रह्मपुत्र तो उसको हमारे देश में कहते हैं, चीन में तो उसको, तिब्बत में तो उसको किस नाम से जाना जाता है, यारलुंग सांगपो। तो ये कहां से निकलती है? सबसे पहला प्रश्न, ये निकलती है हमारे, चलो मैं इसको दूसरे में कराता हूं ताकि हम थोड़ा और अच्छी तरीके से इन कंसेप्ट को सीख लें। हमें इसके लिए इतना ही मैप चाहिए, बहुत ज्यादा मैप हमें इसके लिए नहीं चाहिए। तो अब यहां से ये नदी निकलती है, जब ये नदी निकलती है तो इस पहले इसको बोलते थे चेमा युंग दुंग ग्लेशियर। पहले चेमा युंग दुंग ग्लेशियर था, अब इसका नाम जो है ना, कहते हैं कि ये थोड़ा सा और आगे निकलती है, तो इसका सोर्स हो गया आंगशी ग्लेशियर। क्या हो गया? आंगशी। देखो जो बहुत पुरानी बुक्स आप पढ़ेंगे वहां पर अभी भी चेमा युंग दुंग ग्लेशियर लिखा जाता है, पर जो नई बुक्स आ गई, जो नई बुक्स होती हैं, अपडेटेड वर्जन्स जो होती हैं, उसमें अब क्या आता है? आंगशी ग्लेशियर। तो आंगशी ग्लेशियर से निकलती है, यहां पर जो है मरियमला, कहां पर है ये? कैलाश पर्वत, वही कैलाश पर्वत जहां से सतलुज नदी उधर, सतलुज नदी नीचे की तरफ आती है राकसताल से, एक नदी उधर की तरफ जा रही है, है ना, इंडस नदी, और ये नदी इधर की तरफ आ रही है। अच्छा, पहले इसको जिस नाम से जानते हैं, पहले इसका नाम होता है यारलुंग सांगपो, यारलुंग सांगपो। अच्छा, एक एग्जाम में आया कौन सी नदी द प्यूरिफायर के नाम से जानी जाती है, प्यूरिफायर। अब जब ये प्रश्न आया तो बच्चों को क्या लगा, बच्चे तो बेचारे इनोसेंट होते हैं, बच्चों को क्या लगा कि प्यूरिफायर तो भाई न, गंगा नदी होगी, क्योंकि गंगा नदी में नहाने से ही पाप धुलते हैं। तो बच्चों गंगा नदी में नहाने से पाप तो धुलते हैं, परंतु ये जो यारलुंग सांगपो है ना, इस सांगपो का मतलब तिब्बती भाषा में क्या है, द प्यूरिफायर। क्या है? The purifier. प्यूरिफायर का मतलब पवित्र करने वाली। अब ये सांगपो नदी के नाम से आती है और सांगपो नदी के नाम से इंडिया में जब आती है तो ऐसे एक यू, एक, एक बैंड बनाती है। इस बैंड के द्वारा ये भारत में क्या करती है, प्रवेश करती है। अब यहां से, क्योंकि ये नंगा पर्वत आपने सुना होगा, नंगा पर्वत से लेके नामचा बरुआ तक, नामचा बरुआ तक हिमालय पर्वत है। नामचा बरुआ के साइड से एक यू आकार की, यू पे ध्यान देना, ये कई बार यू आकार का पूछा जाता है, एक सिंटेक्शियल बैंड बनता है वहां पर, और इस यू आकार में यहां पर अब कोई भी नदी जो बाहर से आएगी तो वो किसी ना किसी पास के होते हुए आएगी। तो यहां पर उस पास का नाम है यांग याप पास। क्या नाम है? यांग याप। तो यांग याप दर्रा, यांग याप पास, या हम कह सकते हैं यांग याप दर्रा। तो यांग याप दर्रा के द्वारा ये भारत में क्या करती है, प्रवेश करती है। ठीक है। अच्छा, अब ये इंडिया में आई तो इंडिया में इसका नाम ब्रह्मपुत्र नहीं होता। जैसे आप एक नेशनल पार्क पढ़ते होंगे, देहांग देबांग नेशनल पार्क, तो इंडिया में जब आती है तो जो पहला नाम है देहांग, उस देहांग के नाम से आती है। वैसे तो देहांग भी बाद में पड़ता है, पहले सियांग नाम पड़ता है, एस आई ए एन जी। तो इंडिया में जब बहुत डिटेल में पढ़ोगे तो सियांग आएगा, नहीं तो देहांग के नाम से। अब देहांग के नाम से ये इंडिया में बिल्कुल जैसे चाइना ने यूज करके छोड़ दी। क्यों? चाहे कोई भी देश जब उसकी नदियां दूसरे देश में जाती हैं तो वो क्या करता है, रिसोर्सेज, उसके जो वाटर रिसोर्सेज हैं वहां पे डैम बांध देता है और सारे रिसोर्सेज अपने देश में खींच लेता है। जैसे चाइना ने यहां पर एक बांध बना दिया जिसका नाम है जंगमऊ बांध, और इस जंगमऊ बांध की वजह से उन्होंने यहां पर पानी को रोका और पानी को रोक करके सारा पानी अपने किस एरिया में ले गए, अपने दक्षिणी हिस्से में। और यही हिस्सा जो है इनका मेन प्रोडक्टिव हिस्सा है, क्योंकि आप जानते होंगे चावल, गेहूं, हर चीज के उत्पादन में चा-, चाइना नंबर वन पे आता है। तो ये यारलुंग जंगमऊ बांध है यांग याप पास के द्वारा इंडिया में प्रवेश। तो पहले इसका नाम होता है सियांग थोड़े समय तक, फिर इसको लोग अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जानते हैं, देहांग, है ना। तो ये देहांग नदी के नाम से आ गई। उसके बाद क्या होता है कि यहां से जब ये देहांग नदी आ गई तो इसकी एक सहायक नदी होती है देबांग।
देबांग। अब ये देहांग और देबांग और एक नदी आ जाती है लोहिता। क्या आती है? लोहिता। अब ध्यान रखना ये लोहिता नदी में लोहो, लोहो का मतलब ये लाल कलर की, इसमें आयरन ऑक्साइड की मात्रा काफी होती है, इसलिए इसको लोहिता नदी बोलते हैं, ठीक है ना। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, इसको जो माइथोलॉजिकली लोहिता नदी क्यों बोलते हैं, यहां पर एक परशुराम कुंड है। तो कहते हैं जब परशुराम जी ने क्षत्रियों का कई बार, आप देखते होंगे कई बार उन्होंने अंत किया था माइथोलॉजिकल स्टोरी के अनुसार, तो परशुराम जी ने वहां पर अपना अस्त्र शस्त्र धोए थे, अपना जो है ना, तो इसलिए वहां पर लोहिया हो गया। अब ये तो खैर एक माइथोलॉजिकल कहानी है, याद रखने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। वैसे लोहिता, देहांग और देबांग, ये नदियां जब यहां पे आती हैं, उसके बाद जब ये आगे को चलती है तो भाई तो इसका नाम होता है ब्रह्मपुत्र। उस जगह का नाम है सादिया। तो सादिया से लेकर, सादिया से लेकर ये डुबरी तक, डुबरी, डुबरी वो स्थान है सादिया से डुबरी, जहां पर इंडिया में इसको ब्रह्मपुत्र बोलते हैं, ब्रह्मपुत्र। और जब ये डुबरी नाम से, है ना, डुबरी से कहां चली जाती है, बांग्लादेश में चली जाती है, तो इसका नाम वहां पर, अब ब्रह्मपुत्र क्यों बोलेंगे भाई, ब्रह्मपुत्र तो हम बोलते हैं, वो वहां पर उसका एक नया नाम लिख देते हैं जिसे हम कहते हैं जमुना। यमुना मत लेना, क्या बोलना, जमुना। तो उसका नाम वहां पर क्या हो जाता है, जमुना नदी। अब कहते हैं ना गंगा जमुनी तहजीब, वो गंगा जमुनी तहजीब हिंदू मुस्लिम तहजीब के लिए आता है। तो जमुना क्योंकि यहां पर वेस्ट बंगाल, यहां पर क्या है ये बांग्लादेश, पहले पाकिस्तान था, और पाकिस्तान में क्या थे पहले मुस्लिम बहुल क्षेत्र था, इसलिए गंगा जमुना, ठीक है ना। तो ये जमुना, जमुना क्षेत्र, अब इंडिया से जब गंगा नदी आएगी तो वहां मिल जाएंगी, तो उसका नाम हो जाएगा पद्मा, क्योंकि जो भारत की गंगा नदी है वो वहां पे पद्मा के नाम से जानी जाती है। अच्छा, अब यहां पे जो है एक, यहां पे जो क्वेश्चन देखो कितने बढ़िया आते हैं। जब ब्रह्मपुत्र नदी सादिया से लेकर दुबरी तक चलती है तो यहां पर ये जैसे, अब ये प्लेन एरिया में आ गई, सादिया से ये प्लेन एरिया में चलती है धीरे धीरे आगे की तरफ, और 820 किलोमीटर के आसपास यहां पर इंडिया का सेकंड वाटरवे है। तो एक क्वेश्चन यहां पे क्या बनता है, भारत का सेकंड वाटरवे। अब सेकंड वाटरवे का मतलब हो गया भारत में ये नदियों पर, नदियों पर क्या बनाए जाते हैं, रास्ते बनाए जाते हैं। रास्ते का मतलब है नाव चलाई जाती है। उससे क्या होता है कि ट्रांसपोर्टेशन बहुत सस्ता हो जाता है। अब विदेशों, आप फिल्मों में देखते होंगे कि बिल्कुल सिटी के बीच में नहरें होती हैं या नदियां होती हैं और वहां पर नाव चलती हैं, बोट चलती हैं, क्योंकि ये चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में आता है।
और ऑब्वियसली पर्यावरण प्रदूषण नहीं होता, इसलिए इंडिया में पहला वाटरवे तो इलाहाबाद से लेकर हल्दिया तक है। इलाहाबाद से लेकर, जब हम गंगा नदी पढ़ेंगे तो इलाहाबाद से लेकर हल्दिया तक पढ़ेंगे। दूसरा वाटरवे कहां से कहां तक है? सादिया से लेकर दुबरी तक, ठीक है, ये सेकंड वाटरवे आता है। तो ये भारत का सेकंड वाटरवे है, नाम हमने बता दिया, सादिया से लेकर कहां? दुबरी तक, फ्रॉम सादिया टू दुबरी। अच्छा, तीसरा जो है, जब ये नदी यहां पर आती है तो यहां पे ना ये ब्रेडेड रिवर सिस्टम, ब्रेडेड का मतलब गुम्फित जलमार्ग बनाती है, फैल जाती है। अच्छा, फैलने की वजह से जब हमने कहा ये गुम्फित जलमार्ग बनाती है, गुम्फित या ब्रेडेड रिवर के रूप में आती है, इसका मतलब है यहां पर ये फैल जाती है। तो यहां पर ना इस, आपने एक क्वेश्चन सुना होगा कई बार, माजुली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली, तो वो किस नदी पर है? एक्चुअली क्या, ये जब नदी आती है यहां पर ये दो भागों में बढ़ जाती है। एक भाग ऊपर को जिसको हम कहते हैं खेरकुती, खेरकुती। अब खेरकुती नदी और नीचे ब्रह्मपुत्र नदी, अब इन दोनों नदियों के बीच में एक, एक उठा हुआ भाग है, उसी उठे हुए भाग को खेरकुती नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच के भाग को ही हम क्या, किस नाम से जानते हैं? माजुली। आपने माजुली तो बहुत पढ़ा होगा, अब उस प्रश्न का इंतजार कर रहे होंगे कि कब ऐसा प्रश्न आएगा कि माजुली किन दो नदियों के बीच में है, और फिर हम उसको इंटरनेट पे ढूंढेंगे कि भाई ये कहां पर है, पर तब तक तो हमारा एक ऑप्शन, एक क्वेश्चन जो है उस साल बेकार हो जाएगा। तो मैं कोशिश करूंगा हिडन चीजें जो हम जनरली ध्यान नहीं देते उनके ऊपर भी पढ़े। फिर उसके बाद जब ये, जब ये असम में है, असम में गुवाहाटी में आता है, तो एक ना बहुत बढ़िया फेस्टिवल होता है, हाजो फेस्टिवल। ध्यान रखना, इस हाजो फेस्टिवल का इतना इंपॉर्टेंस है हाजो फेस्टिवल कि इसको ये एक ऐसा फेस्टिवल है जिसको हिंदू, मुस्लिम, ईसाई सब बहुत ही प्यार से मनाते हैं। मतलब नेशनल इंटीग्रेशन में अगर हम हाजो फेस्टिवल देखें तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आएगा कि कौन सा ऐसा त्योहार है नॉर्थ ईस्ट में जिसे हिंदू, मुस्लिम और ईसाई तीनों मिलाते हैं, तो आप समझ जाना हम किसकी बात कर रहे हैं, हाजो फेस्टिवल की, ठीक है ना। उसके बाद में अगर आप 1671 में एक सराई घाट का युद्ध पढ़ते हैं, सराई, सराई घाट का युद्ध, वो सराई घाट का युद्ध भी इसी यहां पे एक्चुअली क्या है, एक ऐसा क्षेत्र है जहां ब्रह्मपुत्र नदी एक किलोमीटर, मतलब काफी दूरी तक केवल एक किलोमीटर चौड़े भाग में बहती है, तो ये घाटी बन गई। तो यहां पे एक सराई घाटी का युद्ध कहते हैं जो मुगलों के बीच में और अहोम राजाओं के बीच में हुआ था। अहोम राजा, आपने अहोम राजाओं के नाम सुने होंगे, जैसे गोमधम कुंवर जो थे वो एक अहोम राजा थे। बहुत सारे यहाँ पे हम असम में राजाओं के बारे में भी हिस्ट्री में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर सराई घाट का युद्ध 1671 में हुआ इस क्षेत्र में। तो इस तरह, इस तरीके से यहाँ पर, और ये जो क्षेत्र है ना, यहाँ पर आपको बहुत अधिक क्या मिलेंगे, तेल के कुएँ। जैसे आप पढ़ते हैं ना, आता है सुरमा वैली क्षेत्र, सुरमा घाटी क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है? तो सुरमा घाटी क्षेत्र जाना जाता है किसके लिए? अपने ऑयल वेल्स के लिए। तो ये हमने पढ़ा ब्रह्मपुत्र नदी का। अब इसकी जो इसकी जो सहायक नदियाँ पढ़ेंगे, तो इसकी सहायक नदी हम जब लिखेंगे तो सहायक नदी इसकी बहुत सारी होती हैं, जैसे सुबनसिरी, सुबनसिरी, जिया भरेली, जिया भरेली, पगला दिया, पगला दिया, मानस, संकोश, पिथुमारी, पिथु, पिथुमारी, जिया भरेली, पगला दिया, तीस्ता। सबसे मुख्य नदी इसकी कौन सी है? तीस्ता नदी। दिहांग देबांग तो हो ही गए, दिहांग देबांग। तो इस तरीके से बहुत सारी नदियाँ, धनश्री एक बहुत इंपॉर्टेंट है, धनश्री, कापिली, कापिली, ये सब संकोश हमने लिख दिया। तो सुबनसिरी, कापिली, जिया भरेली, पगला दिया, मानस, पिथुमारी, तीस्ता, दिहांग, देबांग, ये these all are the tributaries of हमारी ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी जब यहाँ गई तो उसका नाम क्या हो गया? जमुना। फिर इसकी जो आगे की जर्नी होगी, आगे की, जब हम गंगा नदी तंत्र पढ़ेंगे तो गंगा नदी तंत्र में हम इसका आगे का जो है मिलने, क्योंकि मिलने के बाद से फिर आगे चलेगा। और आप आगे जानते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का निर्माण होता है, जिस डेल्टा को हम कहते हैं सुंदरबन का डेल्टा। अब सुंदरबन का डेल्टा इसलिए कहते हैं क्योंकि सुंदरबन एक बहुत बड़ा मैंग्रोव, इंडिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव कच्छ वनस्पति क्षेत्र है, और मैंग्रोव क्षेत्र है तो वहाँ पर एक सुंदरी पेड़ पाया जाता है। उसी सुंदरी पेड़ के कारण उसका नाम क्या पड़ गया? सुंदरबन। आज ऐसा नहीं कि वहाँ पे सुंदरी पेड़ के अलावा और नहीं पेड़ हैं, वहाँ पे कैसुरिना के भी पेड़ हैं, नीपा के भी पेड़ हैं, परंतु मेनली जाना जाता है। जब हम पढ़ेंगे कभी इकोलॉजी इन्वायरमेंट तो वहाँ पर हम मैंग्रोव्स के बारे में आपको बताएँगे कि मैंग्रोव्स में अलग-अलग तरह के फॉरेस्ट होते हैं, है ना। तो वो सब चीजें भी हम डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि जैसा मैं आपको पढ़ा रहा हूँ आपको हर चीज समझ में आ रही होगी।
तो ये दिहांग, अब इसको हम एक हल्का सा ग्लिम्स देखें तो ये सब नदियां मैंने बता दी कहां से आती है, कैसे भारत में प्रवेश करती है। देखो जहां तक इसकी लंबाई का प्रश्न है, लंबाई का, तो इसकी लंबाई जो है इंडिया में जो बोलते हैं वो बोलते हैं 2900 किलोमीटर टोटल लंबाई है। परंतु इसकी लंबाई को लेकर हमेशा से विवाद रहते हैं। गूगल पे आप सर्च करेंगे तो अलग-अलग जो लेटेस्ट सोर्सेज हैं, लेटेस्ट, वो कहते हैं कि इसकी जो लंबाई है वो 3936 किलोमीटर है। इसका मतलब है जितना हम किताबों में पढ़ते हैं उससे तो बहुत अधिक है, नहीं समझे? तो आप अगर ऑप्शन देखना, वैसे 2900 किलोमीटर जो है हम इसको नॉर्मली पढ़ते हैं जब कभी, क्योंकि ऐसे तो कथन आते रहते हैं, गूगल तो क्या है ये अपडेट करते रहते हैं, ठीक है। तो हमें जब तक बुक्स में हमारी ये है हम 2900 किलोमीटर ही इसको लिखेंगे। तो यहां से आपको एक जर्नी समझ में आ गई किसकी, ब्रह्मपुत्रा रिवर की। तो ऐसे ही एक एक रिवर करके हम सारी रिवर्स को क्या करेंगे, कवर करते हैं। चलो जैसे मैं एक और रिवर के बारे में आपको बताऊं। अच्छा, अगर मैं सारी रिवर्स का आपको मतलब एक ग्लिम्स दे दूं तो आपको समझ में आ जाएगा कौन सी रिवर कहां कहां पर है। तो एक मैप में मैं आपको इंडिया की जितनी पॉसिबल हैं हम सारी पॉसिबल रिवर्स का आपको एक ग्लिम्स दिखा देते हैं ताकि आपको समझ में आने लग जाए कि ये नदियां कि भाई कहां पर कैसी कैसी हैं और कैसी ये बनी हुई हैं, ठीक है ना। इसको स्केल नहीं करना है क्योंकि ये केवल, अब वैसे बनाऊंगा तो वैसे बहुत बढ़िया बन जाएगा, बट हमने केवल उसको एक रफ डायग्राम बनाना है, ठीक है। तो हम इसको देखो स्टार्ट करें। अब पहले देखो हम इसको इंडिया में रिवर्स को पांच चरणों में पढ़ते हैं। कौन सा? एक होती है हिमालयी नदियां, उत्तर भारत की नदियां, और एक होती हैं दक्षिण भारत की नदियां। तो यहां पर देखो इंडिया में जो रिवर्स हैं on the basis of origin, on the basis of origin, उनके निर्माण के आधार पर, उनके स्रोतों के आधार पर दो पार्ट्स में होती है। एक होती है सदा नीरा। सदा नीरा का मतलब जो हमेशा पानी से भरी रहती है, snow fed rivers. Snow fed का मतलब ग्लेशियर पिघलते रहेंगे और उन नदियों में पानी आता रहेगा, तो उनको हम कहते हैं हिमालयी नदियां। क्या बोलते हैं? हिमालयी नदियां, Himalayans, Himalayan river, Himalayan rivers, ये हो गया। और दूसरी जो हमारी नदियां होती हैं वो दक्षिण भारत की नदियां हैं, तो उनको बोलते हैं पेनिनसुलर रिवर्स।
प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय भारत की नदियां। अब प्रायद्वीपीय भारत आपको पता होगा जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ हो उसे हम क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप बोलते हैं। तो नीचे वाली प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है? देखो अगर मैं इनको मेन डिफरेंस देखूं तो सबसे पहले तो ये क्या है, हिमालयी नदियां जो हैं ये वर्ष भर, वर्ष भर पानी से, पानी इनमें भरा रहता है, वर्ष भर पानी रहता है, तो ये क्या होती है? सीजनल होती है, सीजनल रिवर। सीजनल रिवर्स का मतलब है जब मानसून आता है तो इनमें पानी बहुत अधिक हो जाता है, जब मानसून नहीं आता तो इनमें पानी क्या हो जाता है? कम। तो एक डिफरेंस तो इनमें ये हो गया। दूसरा, हिमालयी नदियां सारी जो हैं वो यंग रिवर्स हैं। अब जब हम रिवर्स पढ़ेंगे तो रिवर्स में भी हम पढ़ेंगे, रिवर्स के तीन चरण होते हैं, एक यंग स्टेज होता है, एक मैच्योर स्टेज होता है, एक ओल्ड स्टेज होता है, है ना। यंग स्टेज में इरोजनल फीचर सबसे मेन काम होते हैं। कैसे देखो, जैसे एक माउंटेन है, माउंटेन है और ऐसे हम देखते हैं यूं ऐसे, तो माउंटेन से जो पहले निकलती है उसे हम कहते हैं यंग रिवर। उसके बाद जब थोड़ा सा आगे होती है तो वो हो जाती है कैसी रिवर? मैच्योर रिवर। उसके बाद जब मिएंडरिंग वेंडरिंग खूब ज्यादा मात्रा में हो जाता है तो वो हो जाती है क्या? ओल्ड रिवर, फिर वो डेल्टा बना देती है। ये हम जो रिवर टोपो रिवर के द्वारा जो स्थलाकृतियां हैं उनको हम पढ़ेंगे। तो हिमालयी भारत की नदियां वो कैसी हैं बच्चों? यंग रिवर। अब हिमालयी भारत की नदियां जैसे यंग रिवर हैं, यंग रिवर, परंतु दक्षिण भारत की नदियां जो आती हैं वो कैसी हैं? ओल्ड रिवर। ये यंग रिवर हैं और ये हमारी कैसी हैं? ओल्ड रिवर। आप कहेंगे सर पता कैसे चला कि ये ओल्ड रिवर है वो यंग रिवर है? क्योंकि भाई समय के अनुसार इनको बांटा जाता है कि कौन किस युग में बनी थी, ठीक है। अब यंग रिवर है और दूसरा उनके फीचर से, अब जवानी में होता है, अब बच्चा होता है तो उसके, अ, गुण देखकर बता देते हैं ना, गुण या अवगुण देख करके, गुण नदी बिल्कुल सही सही बह रही है तो उसके गुण देखेंगे, और वही नदी उठा पटक मचा रही है, बाढ़ लेकर आ रही है, तो भाई उसके अवगुण हो गए। वही पानी जीवन देता है नदियों का और वही पानी जीवन लेता है। पानी नियंत्रित है तो वरदान है, पानी अनियंत्रित है तो अभिशाप है, है ना। तो वही, तो ये यंग रिवर है। जबकि ये जो रिवर्स होती है ओल्ड रिवर है, क्योंकि ये अभी भी इरोजन करती हैं। इनमें जो हमें इरोजनल फीचर्स हैं वो काफी दिखते हैं, परंतु इनमें इरोजनल फीचर नहीं दिखते। ये बेस लेवल, ये बेस लेवल इरोजन कर चुकी हैं। अब बेस लेवल इरोजन का मतलब है नदी तल अपरदन, नदी तल अपरदन, जितना अपरदन ये कर सकती थी जितना भाई घिसने की इनकी हिम्मत थी, अब ये उतना घिस चुके हैं। अब इनमें इस जमीन को और ज्यादा इरोड करने की पावर नहीं है। इसीलिए आप क्या देखते हैं कि जो दक्षिण भारत की नदियां होती हैं, जो पूर्व की तरफ बहती हैं, ठीक है, वो डेल्टा बनाती तो हैं परंतु उनका डेल्टा काफी छोटा होता है। और गंगा नदी का डेल्टा आप देखेंगे तो बहुत विशालकाय डेल्टा होता है। तो ये हमें पता चल जाता है कि हिमालयी नदियां और जो दूसरी नदियां हैं उनमें क्या मेनली क्या है, डिफरेंस है। तो यहां से हमने ये समझ गई। अब हिमालयी नदियों को हम तीन पार्ट्स में बांटते हैं, ये तीन पार्ट्स में बढ़ती है। कौन सा? Indus river system, Indus river system, इसको हम बोल, दूसरा होता है हमारा Ganga river, Ganga river system, और तीसरा जो हमारा होता है वो होता है ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम। तो Brahmaputra river system, Ganga river system और इंडस रिवर सिस्टम। जबकि यहां पे जो आता है पेनिनसुलर इंडिया में, वहां पे केवल दो होते हैं, वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स और ईस्ट फ्लोइंग रिवर, पूर्व की तरफ बहने वाली नदियां और पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां। तो इस तरीके से यहां पर हमारा एक डिफरेंस हो गया किसके बीच में, हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर्स के बीच में। तो उम्मीद करते हैं कि आपने इस वीडियो को आप पसंद किया होगा। अगली वीडियो में हम इंडिया का पूरा एक और ग्लिम्स लेकर आएंगे, तो उससे क्या होगा, आप जितनी भी नदियां हैं उन सब नदियों को आप बहुत आसानी से पढ़ लेंगे। और अगर बहुत ही जल्दी में आपको हमें रिवर्स दिखाऊं कि कहां कहां पे कौन सी हैं, तो देखो यहां से हमारी हो गई ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम, ऐसे। दूसरी रिवर मैं यहां से आपको दिखा दूं दूसरी, तो यहां से हमारी हो गई Indus river system. Indus river system में आपको क्या ध्यान रखना है, पहली नदी बाहर से लानी है और यहां पे ड्रॉप कर देनी है, दूसरी अंदर से लानी है और अंदर ही मिला देनी है, तीसरी अंदर से लानी है और कहीं पे नहीं मिलानी, इसको ऐसे छोड़ देना है, चौथी वाली आएगी और वो ऐसे मिलाते हुए इस पर ले जाएगी, फिर उसके पांचवी वाली जो आएगी वो ऐसे आ जाएगी। अब आप कहेंगे सर हमने तो केवल पंजाब में पांच ही नदियां पड़ी थी, ये तो हमारी छह नदियां हो गई। तो भाई जो मेन पंजाब है वो पाकिस्तान में पंजाब है, हमारे देश में, हमारे देश में छह नदियां हैं, पर वहां पर पंजाब में, तो यहां पर आप ध्यान रखना क्योंकि हमारे देश में पंजाब पांच नदियों की भूमि, तो सबसे पहले आता है सतलुज, उसके बाद आता है ब्यास, उसके बाद आता है रावी, उसके बाद आता है चिनाब, उसके बाद आता है झेलम, और उसके बाद क्या आता है इंडस। सब आरसी जे आई, है ना, सब आर सी जे आई। उसमें से नीचे की तीन नदियों को बोलते हैं ईस्ट फ्लोइंग रिवर। क्या बोलते हैं? ईस्ट। अब ये east, eastern river, eastern river. अब तुम कहोगे सर ये ईस्टर्न रिवर कैसे होती है? इनका नाम दिया गया है, मतलब नीचे की तीन नदियां हमारी हैं भारत की। एक आप पढ़ते होंगे, एक इंडस वाटर ट्रीटी हुई थी 1960 में, उसमें नीचे की तीन नदियां हमारी, ऊपर की तीन नदियां पाकिस्तान की। विवाद यहीं पर होता है, जब इंडिया ऊपर की नदियों पर डैम बनाता है तो वहां पर कंट्रोवर्सी होना शुरू हो जाता है। अच्छा, अब मैं यहां से गंगा रिवर सिस्टम को अगर हल्का सा आपको दिखाऊं, यहां से गंगा रिवर सिस्टम ऐसे आएगा। गंगा रिवर सिस्टम में पहली नदी जो मिलेगी वो हो जाएगी महानंदा नदी, महानंदा। उसके बाद दूसरी ऐसी जो आ जाएगी वो कोसी आएगी, कोसी, महानंदा, कोसी, गंडक, गंडक नदी, घाघरा, घाघरा, शारदा घाघरा की सहायक नदी हो गई। फिर गोमती, गोमती अंदर से बनाना है क्योंकि गोमती नदी भारत से आती है। ये क्या है? गोमती नदी। उसके बाद रामगंगा, रामगंगा ऐसे यूं आएगी, यहां पर क्या हो गया? रामगंगा। पीछे से ओवरटेक करते हुए इसको कौन मिल जाएगी? यमुना नदी। यमुना, यमुना की सहायक नदी हो जाएगी कौन? चंबल। चंबल की सहायक नदी हो जाएगी काली सिंध, काली सिंध, बनास, बनास और पार्वती, ये तीन सहायक नदी हो जाएंगी किसकी? चंबल की। ये जब मैं एक एक करके पढ़ाऊंगा ना तो आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। अभी मैं एक रफ एस्टिमेट बना रहा हूं आपको। फिर चंबल की तीन हो गई। यमुना की सहायक नदियों में आपने सुना होगा केन, बेतवा, धासन, ये सब इसकी सहायक नदी हो जाएंगी। अब जहां जहां ये मिलते हैं वहां वहां पर, जैसे कोसी भागलपुर में मिलती है तो वहां पर क्या हो गया? कोसी भाग, भाग कोसी भाग, है ना, जैसे भाग सिमरन भाग था वैसे भाग कोसी भाग, तो भागलपुर में मिलती है। गंडक नदी हाजीपुर में मिलती है तो वहां पे हाजीपुर पड़ता है। घाघरा नदी छपरा, तो घाघरा का जैसे छपरा सा बना दिया, कहते हैं छपरा हिलेला, तो ये घाघरा नदी छपरा हो गया। नीचे से एक सोन नदी आती है, सोन, सोन घाघरा के इधर मिलती है, तो सोन नदी नीचे से आएगी और सोन नदी कहां पर मिलती है? पटना में। सोन नदी कहां पे मिलेगी? सोने की पटना, सोने की पटना, घाघरा छपरा। गोमती आएगा, गोमती, लॉर्ड कॉर्नवालिस से कहते थे कहीं जइयोमती, तो कॉर्नवालिस से क्यों मैं याद करवा रहा हूं? क्योंकि कॉर्नवालिस की समाधि है गाजीपुर में, इसका मतलब है गोमती नदी कहां मिलती है? गाजीपुर। तो कॉर्नवालिस गोमती, ऐसे याद हो जाएगा। ये इसे एक चीज और याद हो गई कि लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहां दफनाया गया है? गाजीपुर में। उसके बाद रामगंगा है तो कन्नौज, इत्र नगरी, पूर्व का ग्रासे, कन्नौज जो है, कन्नौज के लिए तो हिस्ट्री में बहुत युद्ध हुए थे हमारे, तो कन्नौज को बोलते हैं पूर्व का ग्रासे। ग्रासे एक जगह है फ्रांस में जो अपने इत्र के लिए फेमस है, और भारत में वही स्थान रखता है कौन? कन्नौज। तो कन्नौज पूर्व का क्या हो गया? ग्रासे। इसी तरीके से यहां पे हम पढ़ लेंगे, उसके बाद सब दक्षिण भारत की नदियां इधर हम पढ़ लेंगे। यहां पे हमारी आ जाएगी लूनी नदी, लूनी नदी थोड़ा अंदर ही रहती है लूनी। उसके बाद यहां पे आ जाएगी साबर, साबरमती, थोड़ा डिटेल में पढ़ाऊंगा तो यहां पे सतरंजी और भादर नदी आ जाते हैं, सतरंजी नदी और भादर नदी यहां पे मिलती हैं। इधर की तरफ आएगा तो एक माही नदी आ जाएगा, माही, ये हमारी नर्मदा हो जाएगी, नर्मदा थोड़ा सा इधर से आएगी। उसके बाद में यहां पे ताप्ती हो जाएगा। उसके बाद एक नदी है तेरे खोल, तेरे खोल नदी सेपरेट करती है गोवा को महाराष्ट्र से, तेरे खोल नदी। उसके बाद आ जाएगी मांडवी नदी, मांडवी और जुआरी। अब मांडवी, जुआरी, ये दो नदियां हैं गोवा में बहुत महत्वपूर्ण है। मांडवी नदी में दूध दूध सागर वाटरफॉल जो आप देखते हैं वो मांडवी नदी पर है। मांडवी नदी, जुआरी नदी, यहां पर और भी बहुत सारी नदियां हम पढ़ेंगे जब बाद में हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो इधर की तरफ फिर जैसे पूरे केरल में 44 नदियां हैं, उसमें से 41 नदियां इधर की तरफ आती हैं अरेबियन सी की तरफ, तो तीन नदियां पूरब की तरफ जाती हैं। अभी क्वेश्चन आया एसएससी के एग्जाम में, भर किस नदी को दक्षिण भारत में भरत पूजा के मतलब पोनानी नदी के नाम से जानते हैं। अगर किसी को पता हो कि पोनानी नदी ही भरत पूजा है, जो सबसे लंबी नदी है किसकी? केरल की, भरत पूजा नदी। पेरियार महत्वपूर्ण है, पेरियार नदी महत्वपूर्ण है, परंतु लंबी नदी कौन सी है? भरत पूजा। और एक यहां पर और माइथोलॉजिकल रिवर है पंबा नदी, पंबा। तो पंबा नदी भी यहां पर बहुत बहुत सारे फेस्टिवल होते हैं उस नदी के किनारे। तो हम इधर की तरफ पढ़ेंगे, फिर इधर की तरफ जब हम पढ़ेंगे तो यहां की तरफ हम एक अलग से बनाना पड़ेगा हमें। तो यहां की तरफ जब हम पढ़ेंगे पूर्व की तरफ बहने वाली नदियां, तो यहां से हम पढ़ते हैं जैसे दामोदर नदी, दा दामोदर नदी। दामोदर नदी पर क्वेश्चन क्या आता है? भारत में पहली पहली जो रिवर वैली प्रोजेक्ट था वो दामोदर वैली प्रोजेक्ट था, डीवीसी, दामोदर नदी। उसके बाद हम पढ़ते हैं जैसे स्वर्णगंगा नदी, स्वर्ण रेखा नदी, सॉरी स्वर्ण रेखा नदी। उसके बाद हम पढ़ते हैं वैतरणी नदी, वैतरणी। उसके बाद हम पढ़ते हैं ब्राह्मणी नदी, ब्राह्मणी नदी। फिर उसके बाद एक मेन नदी पढ़ेंगे हम, ये थोड़ा इधर से ज्यादा ज्यादा इधर हो गया, थोड़ा इधर से आएगा तो ये नदी है, ये नदी है महानदी, महानदी। फिर महानदी के नीचे यहां पे आ जाएगा गोदावरी। महानदी और गोदावरी के नीचे भी एक बहुत इंपॉर्टेंट नदी होता है, राशि कुलिया नदी। ये राशि कुलिया नदी नदी अगर आपने सुना हो तो एक ओलिव रिडले टर्टल्स होते हैं, ओलिव रिडले टर्टल्स जो गिहिर माथा पे आते हैं। गिहिर माथा किस नदी के तट पर है? राशि कुलिया नदी। फिर वहां पे गोदावरी आएगी, गोद में कौन बैठे हैं? कृष्णा, तो कृष्ण आएगा। जैसे Mahanadi, Godavari, Krishna, Rashi Kuliya as a rule of thumb याद रखना। कृष्णा, अब कृष्ण के मुंह में है पेन, बच्चे गोद में बैठे हैं तो उनके मुंह में कृष्ण बाल रूप में है, उनके मुंह में पेन है तो आ गया पेन्नारू। अब बच्चों के मुंह में जब पेन होता है तो आपने देखा वो उनकी लार से निकलती है, तो पेन्नारू के नीचे क्या हो गया? पलार। फिर उसके नीचे हो गया कावेरी, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको दक्षिण की गंगा कहते हैं, दक्षिण गंगा गोदावरी, दक्षिण की गंगा कावेरी। उसके बाद फिर समझाऊंगा कावेरी नदी विवाद क्या है ये सब, क्योंकि एक वीडियो में ये सब करना बहुत मुश्किल काम है। कावेरी नदी, उसके बाद फिर आ जाती है वैगई नदी, वैगई, और लास्ट में आ जाती है हमारी मेन ताम्रलिप्ति नदी, ताम्रपर्णी नदी, ताम्रपर्णी। तो इस तरीके से ताम्रपर्णी, वैगई, कावेरी, पलार, पेन्नारू, कृष्णा, गोदावरी, राशिकुल्या, महानदी, ब्राह्मणी, वैतरणी, स्वर्णरेखा, दामोदर, हुगली, ऊपर हुगली भी है। अब ये सब नदियां क्रम से ये हो गई, और जो नदियां न्यूज में आती रहेंगी वो आपको हम अपडेट करते रहेंगे। तो एक छोटा सा प्रयास आप लोगों को एक टॉपिक पूरा समझाने का, तो उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग इस टॉपिक को एंजॉय करेंगे। तो ऑल द बेस्ट और जुड़े रहिए करियर विल ऐप के साथ। Thank you.